नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो तुला राशि वालों, रोज सुबह उठने से पहले बोल दो मात्र यह तीन शब्द, फिर बिना कुछ करे ही बैठे बैठे करोड़ों के मालिक बन जाओगे। आज की वीडियो जीवन का वो सच आपके सामने लाने वाली है जिसके बारे में आपने सोचा नहीं होगा। आज की वीडियो आपको वो बनाने वाली है जिसकी आपने कभी परिकल्पना नहीं की होगी। अच्छा जीवन जीने के लिए लोग क्या-क्या नहीं करते, लेकिन कभी-कभी ऐसी स्थितियां पैदा हो जाती है जिससे जीवन में सब कुछ नष्ट हो जाता है। ईश्वर ने इंसान में अगर आपको जन्म दिया है तो आपको हर कर्म करने चाहिए, लेकिन सारे कर्म अच्छाई के साथ जुड़े होने चाहिए। कभी भी गलत बातों तथा गलत कामों को अंजाम नहीं देना चाहिए। ऐसा करने से जीवन में संकट आ जाता है, इंसान का जीवन दुखी हो जाता है। परंतु चिंता करने की बात नहीं है, जो बीत गया उसका पछतावा हम नहीं करेंगे। आगे अच्छे कर्म करने की गारंटी के साथ हम आपको तीन ऐसे शब्द बता रहे हैं जो सुबह उठते से ही आपको बोल देने हैं। फिर महादेव की कृपा आपके ऊपर ऐसी बरसेगी कि समस्त दुखों का नाश हो जाएगा। शुरुआत करने से पहले भोले बाबा के सभी सच्चे भक्त इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। कृपा बरसेगी, बेड़ा पार होगा। जिन लोगों के पास धन की संपत्ति अपार होती है उनके पीछे दुश्मन भी तो बहुत ज़्यादा होते हैं। हर कोई चाहता है कि वह कैसे नीचे गिरे। कभी-कभी ऐसी परिस्थितियां भी आ जाती है कि धनी लोग भिखारी बन जाते हैं और भिखारी लोग धनवान बन जाते हैं, जो कि नियम के विरुद्ध होता है। आइए आज की वीडियो में हम आपको तीन ऐसे शब्दों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें सुबह उठकर अगर आपने बोल दिया तो यकीन मानिए जीवन के समस्त दुख, दर्द और दुश्मनों का विनाश हो जाएगा। इन शब्दों को आप रोजाना सुबह उठकर जल्दी बोलना शुरू करें, उसके बाद अपने दिनचर्या के कामों को पूरा करें। आप लोगों को आज की वीडियो में इन तीन शब्दों के बारे में हम विस्तार से बताने वाले हैं, तो जरा ध्यान दीजिएगा। वह खास तीन शब्द है ओम नमः शिवाय। जी हाँ दोस्तों, ओम नमः शिवाय।
इन तीन शब्दों का जाप करने से, इस खास मंत्र का जाप करने से संकट के साथ साथ बीमारी तथा शत्रुओं का भी नाश हो जाता है। जिन लोगों को धन की कमी है उन्हें धन की आपूर्ति हो जाती है। इस मंत्र को जाप करने के बाद जीवन में खुशहाली लौट आती है। जीवन जीने का एक नया जरिया मिल जाता है। हमेशा अपनों के साथ रहने का मौका मिल जाता है और असंभव से असंभव काम भी संपूर्ण हो जाते हैं। रोजगार के लिए दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करते हैं और विद्यार्थियों को सरकारी नौकरी के अवसर प्रदान होने लगते हैं। झोपड़ियाँ महल में बदल जाती है। इसलिए आप सभी लोगों को सुबह उठने के बाद सबसे पहले ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम भगवान के मंत्रों का जाप करना है। फिर भोले बाबा की ऐसी कृपा आपके ऊपर बरसेगी कि आपके भी वारे न्यारे हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, जिंदगी है, सुख और दुख तो आते जाते रहते हैं, परंतु इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि हम हार मान ले। इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि हम चुप बैठ जाए। इसलिए अब हम आपको एक ऐसा मंत्र देने वाले हैं जो आपकी ज़िंदगी में ऐसा बदलाव लाएगा जिसके बारे में आपने कभी भी सोचा नहीं होगा। इस मंत्र को अगर आपने सुबह उठने के बाद जप लिया तो ज़िंदगी में वो सब कुछ आपको मिल जाएगा जो आप पाना चाहते हैं। ज़िंदगी में वो सब कुछ आपका होगा जो आप हासिल करना चाहते हैं। बस आपको दिल से हमारी आज की इस वीडियो को देखना है, लाइक करना है, शेयर करना है और अंत तक बने रहना है, क्योंकि गंभीर बात तो अब होने वाली है। सबसे पहले जब आप सुबह उठते हैं, आपकी जैसे ही आंखें खुलती है, आपको अपने दोनों हथेलियों को आपस में जोड़ लेना है। जी हाँ दोस्तों, इतना सा काम आपको करना है कि अपनी दो हथेलियों को आपको आपस में जोड़ लेना है और इस मंत्र का जाप करना है। कराग्रे वस्ति लक्ष्मी ह, कर मध्ये सरस्वती, कर मूले तु गोविंदम, प्रभाते कर दर्शनम। यानी कि हथेली के अग्रभाग में माता लक्ष्मी, मध्य भाग में माता सरस्वती और मूल भाग में भगवान विष्णु का वास होता है। मैं सुबह सुबह आपके दर्शन करता हूँ, आपको प्रणाम करता हूँ और आपसे आशीर्वाद चाहता हूँ। इस मंत्र का ये तात्पर्य होता है, व्याख्या होती है। तो आप समझ सकते हैं इतनी शुभ शुरुआत अगर आप अपने दिन को देंगे तो आपके ऊपर इसका कितना पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, आपका मन मस्तिष्क कितना सकारात्मक हो जाएगा, आपको जीवन में कितना सुख मिलेगा और जीवन का देखने का नज़रिया भी आपका बहुत अच्छा हो जाएगा इस मंत्र के माध्यम से। तो आप अभी तक इसकी शक्ति से अनजान थे, परंतु उम्मीद करते हैं अब आप रोज़ाना सुबह उठने से बाद ही इस मंत्र का जाप करना शुरू कर देंगे। हमने ओम नमः शिवाय तो आपको बताया था तीन शब्द का मंत्र, परंतु इसकी जो महिमा है ये और भी ज़्यादा निराली है, क्योंकि माता लक्ष्मी का, भगवान विष्णु का और देवी सरस्वती का, इनका भी आशीर्वाद आपको सुबह उठते से ही मिल जाएगा, तो ज़िंदगी और मधुर हो जाएगी और भी ज़्यादा शानदार हो जाएगी। अब दोस्तों आप में से बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जिनकी रोज़ाना की आदत होगी सूर्यदेव को जल देने की, बहुत सारे लोग होंगे ही। और अगर आपकी आदत नहीं है तो आदत बना लीजिए, क्योंकि भगवान राम भी, भगवान कृष्ण भी सूर्यदेव को जल देते थे, तो आपको भी ये आदत बना लेनी चाहिए, क्योंकि इससे ज़िंदगी बहुत खुशहाल हो जाती है, इंसान को बल मिलता है, निडरता मिलती है और बहुत बुद्धि का भी विकास हो जाता है। परंतु सूर्य देवता को अर्घ्य देते समय एक मंत्र आपको बोलना है। वो मंत्र आज से पहले आपको किसी ने बताया नहीं होगा, परंतु हम आपको बता रहे हैं, और इसे अगर आपने जप लिया तो गारंटी है कि आपका काम हो जाएगा। जो भी मन में चल रहा है वो हंड्रेड परसेंट आपको मिल जाएगा। परंतु मंत्र कौन सा है, जरा ध्यान से सुनिएगा। ओम भास्कराय विद्महे महातेजाय धीमहि तन्नो सूर्यः प्रचोदयात्। एक बार शांति से आपको मंत्र बताते हैं। ओम भास्कराय विद्महे महातेजाय धीमहि तन्नो सूर्यः प्रचोदयात्। यह मंत्र सूर्य देवता को जल देते हुए आपको जपना है। निश्चित रूप से गारंटी है वो काम अगले कुछ ही दिनों में हो जाएगा जो अटका हुआ है। अगर कोई व्यक्ति पैसे खाकर बैठा है, बहुत समय से मांगने के बावजूद पैसे नहीं दे रहा है, तो इस मंत्र की शक्ति से आपके वही अटके पैसे अब वापस आने वाले हैं। आपकी ज़िंदगी बनने वाली है और ज़िंदगी में एक पॉजिटिव सकारात्मक परिवर्तन आने वाला है। साथ ही में दोस्तों, आप सभी को बचपन से ही गायत्री मंत्र तो बखूबी आता होगा। आजकल के ज़माने के छोटे-छोटे बच्चे भी गायत्री मंत्र बड़ी ही आसानी से पढ़ लेते हैं। गायत्री मंत्र, महादेव का महामृत्युंजय मंत्र, इनकी शक्तियाँ अपरंपार है। इन मंत्रों को जपने मात्र से हमारे ऊपर से काल तक हट जाता है, बलाएं दूर हो जाती है, नज़र दोष समाप्त हो जाते हैं, आयु में वृद्धि हो जाती है और साथ ही साथ हर क्षेत्र में व्यक्ति के विकास देखने को मिलता है। तो अगर आप भी डिप्रेशन में हैं, खुद खुद को हारा हुआ मानते हैं, ये समझते हैं कि ज़िंदगी में आप कभी कुछ कर नहीं पाएंगे, तो आज की वीडियो के अनुसार अब जीवन जीना शुरू करिए। सुबह उठते से ही हम जो मंत्र बता चुके हैं उसका स्मरण करिए। सुबह उठते से तीन शब्दों का वो मंत्र बोलिए। भगवान सूर्यदेव को जल देते समय वो मंत्र जो हमने आपको बताया है वो कहिए। फिर ज़िंदगी में वो सब कुछ आपको मिलेगा जिसके आप हकदार हैं या जिसे आप पाना चाहते हैं। तो तुला राशि वालों, उम्मीद करते हैं आज की वीडियो से आपने बहुत कुछ सीखा होगा, आपको ज्ञान की प्राप्ति हुई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।